तो दोस्तों कभी-कभी YouTube बहुत ही ज़बरदस्त update करता है, बहुत ही अच्छा update लेकर आता है। दोस्तों ये जो YouTube का update आया है, इस update के आने के बाद यूट्यूबर्स की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी वो दूर हो जाएगी। तो क्या update है, क्या यूट्यूबर की प्रॉब्लम दूर होने वाली है, किस तरीके से ये update काम करेगा, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों Channel पे अगर आप नए हैं प्लीज़ Channel को subscribe जरूर कर देना। वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो हमारी इंस्टाग्राम आईडी पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी इंस्टाग्राम आईडी है tyagi g tech channel. और वीडियो को एंड तक देखना अगर आपको इस update को अच्छे से समझना है तो। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अभी तक यूट्यूबर्स के सामने एक बहुत बड़ी समस्या क्या थी कि जब भी वो अपनी वीडियो को शूट करते हैं और उसमें थोड़ा बहुत भी म्यूजिक इधर-उधर से आ जाता था तो तुरंत से उनका वीडियो अपलोड होते ही youtube पे आ जाता था कॉपीराइट क्लेम। और कॉपीराइट क्लेम से क्या होता था कि उनकी उस वीडियो की पूरी की पूरी अर्निंग चली जाती थी कॉपीराइट क्लेम करने वाली कंपनी को। दोस्तों आपने देखा होगा जब भी आपके Channel पे कॉपीराइट क्लेम आता है तो उसमें जो कॉपीराइट क्लेम का ईमेल होता है उसमें एक कंपनी का नाम जरूर लिखा रहता है। मतलब उसका ये होता है कि इस कंपनी ने आपको कॉपीराइट क्लेम दिया हुआ है। जो Channel Monetization नहीं है और उनकी वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आता है तो जब भी वो Channel Monetization होंगे, जिन वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आ जाता है उनका अर्निंग उस Channel को नहीं मिलेगा, उनका अर्निंग जाएगा कॉपीराइट क्लेम करने वाली कंपनी को। तो यूट्यूबर की इसी समस्या का अब समाधान ढूंढ लिया है youtube ने। अब आपकी वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। जी हाँ, अब आप बेफिक्र बॉलीवुड के सॉन्ग यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियो में। तो दोस्तों youtube का कहना है कि हम अगले महीने यानी सितंबर से एक नई स्कीम ला रही है जिसके तहत हम कुछ कंपनियों से बात कर रहे हैं, जैसे टी सीरीज़ हुआ और सारेगामा हुआ, बड़ी-बड़ी जो म्यूज़िक कंपनीज हैं उनसे हमारी बात चल रही है। और कुछ हद तक कुछ सॉन्ग ऐसे होंगे जो अगर या कुछ सेकंड का म्यूजिक ऐसा होगा 5-7 सेकंड का या 10 सेकंड का कि अगर वो आपकी वीडियो में आ भी जाता है या आप अपनी वीडियो में उस म्यूजिक को यूज़ भी करते हैं बॉलीवुड सॉन्ग्स वगैरह को, तो भी आपकी वीडियो में कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। दोस्तों इस पे अभी वर्क चल रहा है। सितंबर में youtube का कहना है कि हम कंप्लीटली बता देंगे कि वो क्या कंडीशंस हैं जिनके अकॉर्डिंग आपको म्यूजिक यूज़ करने पर कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। दोस्तों ये एक बहुत अच्छा update है यूट्यूबर्स के लिए कि अब आपकी अर्निंग आपके पास ही रहेगी कॉपीराइट क्लेम वाली वीडियोस की भी। दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये update आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आई और लाइक कर देना, Channel पर नहीं है प्लीज़ subscribe कर देना। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.